आज का हमारा topic pipes and system ध्यान रखें, pipes and system time and work की series का ही continuation है, जहां पर हमने पहले time and work के कुछ question पढ़ें, जो पहले 3 lecture है, हमने time and work के question पढ़ें, जो चौथा lecture था, वो work and wages का था, और आज का जो पाँचवा lecture है, वो pipes and system का है, मतलब हम यहां पर ऐसे question से deal करने वाले हैं, जो pipes and system, अ कि हमारे पास कुछ inlet pipe है, यहां पर दो inlet pipe है, और दो outlet pipe है, तो याद रखें, pipes तो आपको समझ में आता होगा, कि वो pipe जिन से पानी हमारे घरों में आता है, हमारे टंकी में आता है, और cistern का मतलब होता है, टंकी, सीधी भासा में cistern का मतलब टंकी होता है, हमारे टंकी में कैसे जाते हैं, अगर आपने पहरे Time and Work का लेक्चर नहीं पढ़ा है, तो प्लीज इस वीडियो लेक्चर के बाद जा के उस लेक्चर को जरूर देखें, अगर फिर भी अगर आपको अभी सीधे इस class को अटेंड करना हो, तो भी आपको मेरे हिसाब से दिक्तत नहीं होने चाह करते हैं, इसको समझने के, देखें, हमारा जो पहला सवाल है, इनको सीधा सवालों के थूरू समझते ही, यह सबसे अच्छा तरीका है, किसी भी quantitative aptitude के topic को समझने का, हमको क्या बोलता है, an outlet pipe can empty a system in 5R, in what time the pipe empty 2 by 5 part of the system, आपको ध्यान देनी वाली बात यहां है, यहां पे ब एक ऐसा pipe जो पानी को बाहर निकालने के लिए बना होता है, वो उस टंकी को, cistern का मतलब होता है, वो उस टंकी को 5 घंटे में खाली कर सकता है, in what time the pipe empty 2 by 5 part of the system, मतलब आप से अब यह सवाल पूछता है, कि अगर वो outlet pipe, पूरी टंकी को 5 घंटे में खाली करता है, तो पारे में बात किया है, 2 by 5 part, तो मेरा थोड़ा different approach होता है, चीजों को solve करने का, मैं रटने पे ज़्यान नहीं देता, ना मैं रटाने पे ध्यान देता हूँ, आपको चीजों को समझने पे ज़्यान देना है, अगर मान लीजे मैं 2 by 5 part का मतलब समझना चाहूँ, तो पहले क कोई भी fraction का मतलब क्या होता है, पहले उसको समझते हैं, अगर मैं 2 by 5 की बात करूँ, उसका मतलब यह है, कि किसी चीज के अगर 5 बराबर हिस्से हैं, पहला हिस्सा, दूसरा हिस्सा, तीसरा हिस्सा, चौथा हिस्सा और पांचवा हिस्सा, अगर किसी चीज के 5 बराबर हिस् की बात चल रही है हमको और हमसे इसी का समय पूछा गया है कि अगर मान लिजे पूरा का पूरा टंकी पांच घंटे में खाली होता है तो फिर उसका टू बाई फाइव पार्ट मतलब अगर उस टंकी को मैं पांच बराबर हिस्व में बाट दू तो बताइए उसका दो बराब मानी गई है और अगर ये पूरा पांच ये पूरा पांच हिस्सा खाली करने में पांच घंटे लग रहे हैं हमारे कुश्चिन के हिसाब से ये पूरा पांच हिस्सा खाली करने में पांच घंटे लग रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि हर हिस्सा खाली करने में एक घंटे ल लग रहा होगा तभी तो 5 बराबर इससे खाली करने में उन 5 घंटे का समय लग रहा है तो अगर हर हिस्सा खाली करने में एक घंटे का समय लगता है तो इसका मतलब यह है कि 2 by 5 का मतलब उन 5 में से 2 हिस्सा हर हिस्सा खाली करने में एक घंटा लग रहा है इसका मतलब यह है कि 2 by 5 part मतलब उन 5 बराबर हिस्सों में से अगर 2 हिस्सा खाली करना हो और हर हिस्सा खाली करने में 1 घंटा लगता है तो 2 हिस्सा खाली करने में 2 घंटे का समय लगेगा इसमें ना कोई formula के जरुरत है ना कोई trick के जरुरत है कि trick बहुत बार दोखा दे देते हैं, trick आपको सोचना नहीं सिखाते हैं, trick आपको सिर्फ याद करना सिखाते हैं, तो मेरी जो कोशी से वो है, आपको सोचना सिखाना कि आप सोच कैसे सकते हैं इन चीजों को, तो मैं ऐसा करता हूँ, यह चीज आपको समझ में आई होगी चलिए अब कुछ और questions की तरफ बढ़ते हैं देखते हैं वो questions बोलना क्या चाहते हैं अब हमारे पास जो अगला question है वो यह है कि if a pipe can fill a tank in 2 hour and another pipe can fill the same tank in 6 hour then what part of the tank will be filled by both the pipes in 1 hour if they are opened simultaneously देखिए ध्यान रखना है आपको हमारे पास 2 pipe है जब भी ऐसे question हो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ again यह time and work का ही तरीका है पर फिर भी यहां हम उसको फिर से समझते हैं मान लीजे 2 pipe है मैं पहले pipe को मानता हूँ ए और मैं दूसरे pipe को मानता हूँ भी पहले pipe को वो tank भरने में 2 घंटे का समय लग रहा है और दूसरे pipe को उसी tank को भरने में 6 घंटे का समय लग रहा है तो जब भी ऐसा सवाल हो तो पहले तो आप time लिख ले जो उनको पूरा समय लग रहा है इसके बाद आप इनका LCM निकाल ले इनका जो LCM होगा मतलब यह जो total घंटे हमको given है इनका जो LCM होगा वो आपको total quantity देगा मतलब आपको वो tank की पूरी capacity देगा मतलब अगर मैं 2 by 6 की बात करूँ तो इसका मतलब यह है कि मेरे जो capacity है tank की वो 6 है अब आपस इसको 6 liter में मान लीजे इसका मतलब यह है कि अगर पहली pipe को उस tanky को भरने में 2 घंटा लगता है दूसरे pipe को उस tanky को भरने में 6 घंटा लगता है और क्योंकि इन दोनों का LCM 6 है तो मैंने मान लिया कि उस पूरे tanky की capacity 6 liter की होगी इसका मतलब यह है कि इसका जो per hour work होगा देखिए धान दीजे यहाँ पर hour में बात किया है और हमको कुल घंटे की बात की गई है कि pipe A को 2 घंटे लगते है और pipe B को 6 घंटे लगते है याद रखे जब भी आपको यह total hours given हो जैसे हमने time and work में भी discuss किया है तो जब भी आपको total hour given हो आप उनके LCM निकाल ले यह जो LCM होगा यह आपको total capacity of the tank देगा मतलब tank की cool capacity कितनी है वो कितना पानी अपने अंदर hold कर सकता है और अगर यह पूरे की पूरे tank को भरने में 6 घंटे के tank को भरने में 2 घंटा लगाता है इसका मतलब वो एक घंटे में 3 घंटे भरता होगा और अगर यह 6 घंटे लगाता है तो इसका मतलब यह घंटे में 1 लिटर भरता होगा तो यह तो बात आ गई कि 1 घंटे में pipe A और 1 घंटे में pipe B उस tank जो tank 6 लिटर का है उसका कितना पार्ट भरेंगे अब then what part of the tank will be filled by both the pipes in one hour हमको क्या given है कि फिर बताये कि 1 घंटे में उस tank का कितना part भर जाएगा अगर दोनों को simultaneously का मतलब होता है अगर दोनों को एक साथ चालू किया जाए तो अगर मान लीजे दोनों को मैं एक साथ चालू करता हूँ तो 3 प्लस 1 होता है 4 इसका मतलब ये एक घंटे में चार लिटर पानी भर सकते हैं और आपके पास cold tanky की capacity कितनी है 6 लिटर की और ये जो है ये per hour work है मतलब एक घंटे में pipe 3 लिटर भर सकता है और pipe B एक घंटे में 1 लिटर भर सकता है इसका मतलब अगर दोनों मिल के काम किरा तो एक घंटे में 4 लिटर भर सकते हैं तो ये तो जवाब हो गया कि एक घंटे में ये दोनों मिल के 4 लिटर भरेंगे पर हमारा सवाल है what part what part का मतलब है 6 में से कितने हिस्से एक घंटे में भर जाएंगे तो 6 में से कितना हिस्सा भर जाएगा 6 में से 4 हिस्सा भर जाएगा तो अगर मैं 6 में से 4 हिस्सा भर जाएगा तो इसको मैं 4 by 6 लिख सकता हूँ और अगर मैं इसको और छोटा को रहूँ तो 2 by 3 part या फिर 4 by 6 part जो भी आपके सवाल का हिस्सा हो जनरली 2 by 3 part आपका answer होगा तो अगर उस टंकी के 3 बराबर हिस्से किया जाए तो एक घंटे में उसका 2 हिस्सा भर जाएगा यह बड़ा simple है ध्यान रहे कि जब भी ऐसे सवाल हो तो पहले आप total work लिख ले कि वो कितना time पूरे tank को भरने में लेते हैं यह मैंने सिधा सिधा लिख लिया फिर इन दोनों के LCM निकाला मुसको total capacity of the tank मिल गया फिर मैंने निकाला एक घंटे में pipe A का काम और फिर मैंने निकाला एक घंटे में pipe B का काम मैंने दोनों को जोड दिया तो 3 plus 1 4 यह हो गया इसका मतलब 6 लिटर में से 4 लिटर भर जाएगा और इसलिए मैंने लिखा 4 by 6 मतलब 6 लिटर में से 4 लिटर भर जाएगा और अगर इसको और simplify किया जाए 2 से काट के तो यह हो जाएगा 2 by 3 इतना simple सा सवाल है यह अब चलिए बढ़ते हमारे अगले सवाल की तरफ कोसिस की है कि आपको जो pipes and system के question है मैं उसके जो concept है मैं आपको question की through ही समझाने की process करूँ देखिए ध्यान रहे कि अगर कोई pipe पानी भरने का काम कर रहा है तो उसके काम को plus में आपको consider करना है पर अगर कोई pipe उस टंकी से पानी खाली करने का काम कर रहा है तो फिर आपको उस work को minus मिलेना है इतनी बात आपको ध्यान रखनी है अगर पानी खाली हो रहा है तो उस काम को आपको minus मिलेना है और अगर पानी भरने का काम हो रहा है तो उस काम को आपको plus मिलेना है तो मैं फ ये जो टैंक है ये इसको खाली करने का काम कर रहा है इसका मतलब माइनस टैन हो गया देन पार्ट फिल्ड बाइब बोथ पाइब इन वन आर आपको बताना है कि एक घंटे में उस टैंक का कितना पार्ट फिल होगा देखिए यहाँ पे फिर से वही करना है जब आप NCM लें तो । प्लस और माइनस का ध्यान न दे LCM लेतेवड प्लस और माइनस आपको इगनोर करना है तो इसका मतलब यहाँ पे जो LCM होगा हो 问题 इसका सीधा सा इतना सा मतलब है कि ये जो टैंक है उसकी टोटल कैपिसीटी 10 लीटर की है और अगर वो पाँच घंटे में उस टैंक को भर पाता है जिसकी कैपेसीटी 10 लीटर की है मतलब वो एक घंटे में 2 लीटर पानी बरता हो तो pipe B, एक घंटे में एक लिटर पानी निकाल दे रहा है, अब सोचिए, अगर pipe A, एक घंटे में दो लिटर पानी भर देता है, पाइप B एक घंटे में एक लिटर पानी निकाल देता है, दो लिटर भरा, एक लिटर निकल गया, तो बचा तो एक ही लिटर, अब मैंने यहाँ पे वही करना है, टू माइनस वन यह हो जाएगा वन, तो यह वन क्या है, यह दोनों पाइप अगर एक साथ काम करें, तो आपक से सवाल भी यही है, कि then part filled, then part filled by both pipes in one hour, एक घंटे में उस टंकी का कितना part भर पाएगा, अब देखे ध्यान दीजे, उस tank की capacity है 10 लिटर, उस 10 लिटर में से आपने एक घंटे में कितना भर पाया, एक लिटर, इसका मतलब part filled कितना होगा, 1 upon 10, तो हमारा इस सवाल का अगर उस tank के मैं 10 बराबर इस से मानू तो, या फिर सीधा सा जवाब, जो part filled होगा, वो होगा 1 upon 10 part of the tank, फिर से हमने किया वही है, ध्यान दे जो हमने पिछले question में किया था, pipe A को, 5 घंटे में pipe A उस tank को भर देता है, और pipe B खाली करता है, इसलिए मैंने minus का sign लिया, खाली कर मैं per hour work निकालू, तो अगर वो 10 लिटर के tank को 5 घंटे में भरता है, इसका मतलब वो हर घंटे में 2 लिटर पानी बरता होगा, और अगर वो 10 लिटर के tank को 10 घंटे में खाली करता है, इसका मतलब यह है कि वो हर घंटे में 1 लिटर खाली करता होगा, तो अगर वो 1 घंटे मे दो लिटर भर रहा, एक गंटे में एक लिटर खाली भी हो रहा, तो एक गंटे में जो टोटल भरने काम है, वो तो एक लिटर है, इसका मतलब एक गंटे में वो एक लिटर भर पाता है, तो हमारा जो आंसर होगा, वो होगा 1 upon 10 part, क्योंकि जो 10 है, वही हमारी total capacity of the tank है, अगर आपको किसी भी तरीके का कोई भी doubt हो, तो प्लीज आप मुझको comment box में बताएं, मैं ये चाहूंगा कि आप live जुड़े, और आप मुझको live जुड़ने का समय भी बता सकते हैं, कि कौन सा सबसे appropriate time होगा आप से live जुड़ने का, ताकि मैं आपको आपकी classes personalized feel दे सको, चलिए, अब हमारा जो सवाल है, two pipes A and B can fill a tank in 18 hour and 12 hour respectively, if both the pipes are opened simultaneously, then how much time will be taken to fill the tank, अब जो सवाल क्या है, कि हमारे पास दो pipe हैं, एक pipe, फिर से वही हमारे पास दो pipe हैं, A और B, pipe A इस tank को 80, 18 hour घंटे में भरता है, और pipe B इसी tank को 12 hour घंटे में भरता है, और हम से जो सवाल पूछा गया है, वो ये कि अगर दोनों को एक साथ, simultaneously का मतलब होता है, अगर मैंने दोनों pipe को एक साथ चालू कर दिया, तो मुझको ये बताना है, कि वो tank जिसको pipe A को भरने में 18 घंटे लग रहे थे, अकेले, pipe B को अकेले उस tank को भरने में 12 घंटे लग रहे थे, तो अगर ये दोनों pipe को एक साथ चालू कर दिया जाए, तो अब वो ही tank कितनी देर में भराएगा, तो इसके लिए जो सबसे पहली चीज की ज़रूरत है, वो है total capacity of the tank निकालना, और total capacity of the tank कैसे निकलेगा, इन दोनों का LCM लेके, अगर हमारे पास दो नंबर 18 और 12 है और इनका LCM लेना हो, तो बड़े वाले नंबर का 18 टूजा 36 और बारा कम बारा, बारा दिनी चोबेश, बारा तिया 36, इसका मतलब इसका जो total capacity है, वो 36 लीटर का है, मैं जानबूझ के लीटर मान लेता हूँ, अब इसका मतलब यह है कि इसका जो per hour work होगा, वो 2 होगा, और इसका जो per hour work होगा, वो 3 होगा, अब यह देखे, यह एक घंटे में pipe, यह जो है, वो एक घंटे में 2 लीटर भर पाता है, तभी तो वो 36 लीटर के tank को भरने में 8 घंटे लेता है, वो हर घंटे 2 लीटर भरता है, तो इसका मतलब 36 घंटे, में 5 लीटर भरेंगे, सिंपल ची बात है, मैंने वही किया, हर question में मैं वही कर रहा हूँ, पहले जो total time दिया रहता है, उसको आपको लिख लेना है, दोनों के LCM निकाल के, आपको total capacity of the tank निकाल लेनी है, और उसके बाद आपको, दोनों का परार वर्क निकाल लेना है, अब क्योंकि यहाँ पर both the pipes are opened simultaneously, how much time will be taken to fill the tank, इसका मतलब एक घंटे में वह 5 लिटर भरते हैं, total capacity कितनी है टाइंग की, 36, तो अगर 36 लिटर के टाइंग को भरना हो, एक घंटे में वह 5 लिटर भरते हैं, तो divided by 5 करना पड़ेगा, अब यह simple से division है, अगर मैं 36 को 5 से divide करूँ, तो 5, 5 जा, 5, 7 जा 35, 5, 35 और यहाँ पर हो जाएगा, LCM आ जाए, sorry remainder आ जाएगा 1, तो इसको मैं कैसा लिख सकता हूँ, 7, 1 by 5, इसका मतलब यह है कि, कुल 36 लिटर के टैंक को भरने में, अगर दोनों एक साथ चालू कर दिये, तो 7, 1 by 5 आर का समय लगेगा, चलिए, अब बढ़ते हैं, हमारे अगले सवाल की तरफ, A pipe can fill a tank in 5 आर, while another pipe can empty it in 6 आर, देकि ध्यान दीजे, एक pipe है, जो 5 घंटे में उस टैंक को भर पा रहा है, another pipe can empty it in 6 आर, if both the pipes are opened simultaneously, how much time will be taken, साथ यह question हमने पहले कर लिया है, बिल्कुली question हमने पहले कर लिया है, यह question repeat हो गया है, चलिए बढ़ते हैं, अगले question की आर, देखिए, a pipe can fill a tank in 10 आर, एक pipe जो है, वो किसी टैंक को 10 घंटे में भर पाता है, यह अच्छा question है, इस पर ध्यान देने की जरूरत है, due to a leak in the bottom, it fills the tank in 20 आर, if the tank is full, how much time will the leak take to empty it, पहले सवाल को समझना जरूरी है, देखिए, यहाँ पे सिर्फ एक pipe की बात की जा रही है, हमारा सवाल कैसा है, कि हमारे पास एक pipe है, वो किसी टैंक को भरने में, पूरा भरने में 10 घंटे का समय लेता है, लेकिन, उस टैंक के bottom में एक छेद है, एक leak है, जिसके कारण जो पानी है, जब टंकी में पानी भर रहा है, तो साथ ही साथ पानी leak भी हो रहा है, और अगर leak चलता रहे, तो उसी pipe को, जो बिना leak के उस टैंक को 10 घंटे में फिल कर पाता है, उसी pipe को, अब उस टैंक को भरने में 20 घंटे लगेंगे, तो आपको यह बताना है, कि अगर पूरा का पूरा tank फिल हो, तो वो टैंक कितनी देर में खाली होगा, किस कारण उस leak की कारण, फिर से सवाल समझे, हमारे पास एक pipe है, वो जो pipe है, वो उस टैंक को 10 घंटे में भरता है, पर क्योंकि उस टैंक के bottom में एक leak है, और अगर वो leak साथ साथ में चलता रहे, जब वो पानी भर रहा है, तो अब उस टैंक को भरने में 20 घंटे का समय लगेगा, ठीक है, ये बात तो समझ में आती है, अब यहां तक ये एक पार्ट है question का, दूसरा पार्ट बोलता है, कि if the tank is full, माल लीजे वो टैंक पहले से भरा हुआ है, अब पानी भर नहीं रहा, अब सिर्फ लीक है, मतलब एक तरब से पानी पाइप मैंने बंद कर दिया, अब पूरा का पूरा टैंक भरा हुआ है, और आपको ये बताना है, कि वो जो लीक है, वो उस टैंक को कितनी देरे में खाली कर देगा, तो देखे ध्यान दीजे, क्योंकि यहाँ पे 10 घंटे और 20 घंटे की बात करता है, मैं क्या करता हूँ, एक अजमसन लेता हूँ, कि मान लीजे वो जो टैंक है, वो 10 लीटर का है, मैंने मान लिया, मैंने क्या बोला, मेरा जो तरीका है, वो कुश्चन को समझ के बनाने का है, मतलब जबर्दस्ती सौट कट के पीछे भागना, और ऐसी चीजे जो हमको रटनी पड़ें, वो हमारे लिए एंड में और परसानी का कारण बन जाती है, तो बेटर है कुश्चन को समझे, मान लीजिए 10 लिटर का टैंक था, और उस 10 लिटर के टैंक को भरने में 10 घंटे का समय लग रहा था, अब आपका सवाल होगा क्या सर, 10 लिटर लेना जरूरी है नहीं, बिल्कुल जरूर है नहीं, आप कुछ भी ले सकते हैं, पर जैसा आप इसको लेंगे, वैसा ही वो चीज आगले वाले के लिए भी बदल जाएगी, तो आप कुछ भी ले सकते हैं, पर मैंने अपनी simplicity के लिए 10 लिटर 10 घंटे में, अब आपको खुद समझ में आ जागा, इसका मतलब यह है, कि एक घंटे में ये जो एक लिटर पानी भर पाता है, मैंने जान मुझ के ऐसा लिया, ताकि unitary method में अपलाई कर सकूँ, कि अगर 10 लिटर, मैंने अगर 10 लिटर माना इसकी capacity को, तो मेरे लिए calculation बड़ा असान हो जाएगा, क्योंकि 10 घंटे का समय दिया गया है, तो मैंने जितने घंटे थे, मैंने उतना ही लिटर मान लिया, सिर्फ अपनी calculation असान करने के लिए, तो अगर 10 लिटर भरने में 10 घंटा लगता है, इसका मतलब यह है कि एक घंटे में वो एक लिटर भरता है, अब लेकिन जब bottom में लीक हो, तो अब दिखें, bottom में लीक है, तो भरना तो उतना ही है आपको, पानी तो टंकी की capacity तो 10 लिटर ही है, टैंक की capacity तो नहीं बढ़ रही, सिर्फ time क्यों बढ़ जा रहा है, क्योंकि जब आप पानी भरते हैं, तो उसी वक्त पानी लीक भी हो रहा है, तो जब पानी लीक हो जा रहा है, आप भर रहे हैं और एक तरफ से खाली हो रहा है, तो definitely आपको ज़्यादा time लगेगा, इसका मतलब यह है कि अब, फिर से मैंने 20 लिख दिया, अब 10 लीटर भरने में, अब 10 लीटर भरने में ही, अब इसको 20 गंटे का समय लग रहा है, इसका मतलब चाह है, ध्यान दे इसको, पहले एक गंटे भरने में, पहले एक लीटर भरने में, एक गंटे का समय लग रहा था, अब 10 लीटर भरने में 20 गंटे का समय लग रहा है, और यह क्या है यह खाली करने का समय है यह खाली कर रहा है बेसिकली तभी तो यह time लग रहा है इसका मतलब यह है कि अगर मैं 10 by 20 करूं तो एक घंटे में यह आधा लीटर खाली कर देता है ध्यान दे यह एक घंटे में क्या कर रहा है आधा लीटर पानी खाली कर दे रहा है कै ऐसे अगर मैं आवर का calculation करूं तो ये कितना हो जाएगा 10 upon 20 हो जाएगा और 10 upon 20 मतलब 1 upon 2 या फिर मैं इसको 0.5 लीटर भी बोल सकता हूँ 0.5 लीटर भी बोल सकता हूँ अपने तरीके से अगर समझना हो आपको तो ये तो बात समझ में आ गई कि 10 लीटर भरने में अगर 10 घं हो तो बताइए how much time will the leak take to empty it तो आपको जो निकालना था वो ये निकालना था कि वो एक घंटे में कितना पानी निकाल पाता है अब आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि ये टैंक एक घंटे में आधा लीटर पानी मतलब वो जो लीक है उस लीक के कारण एक घंटे में व उसको तो पूरा टैंक खाली करना है अगर एक घंटे में वो आधा लीटर भर रहा है तो दो घंटे में वो एक खाली कर रहा है तो वो दो घंटे में एक लीटर खाली करेगा दियान रहे एक लीटर खाली करने में उसको दो घंटे लग रहे है तो इसका मतलब 10 लीटर खाल करने में उसको 20 घंटे लगेंगे यह बात में आसा करता हूँ आपको समझ में होगी तो अगर मैं सवाल का जवाब देना पानी निकाल देता है, तो इसका मतलब यह है कि एक लिटर पानी निकालने में वो दो घंटे लेगा, तो दस लिटर पानी निकालने में वो दुगना टाइम लेगा, तो वो 20 घंटे लेगा, तो हमारा जो जवाब होगा, इस सवाल का वो होगा, 20 आर्स का, चलिया, अब सवाल है वो यह है कि three pipes M and NP can fill a tank separately in 4, 5 and 10 आस हमारे पास तीन pipe है M, N और P यह तीनों की तीनों जो pipe है वो किसी tank को भरने में 4 घंटे, 5 घंटे और 10 घंटे का समय लेते हैं find the time taken by all the three pipes to fill the tank when the pipes are open together यह बिल्कुल उपर जैसा ही सवाल है हमारे पास कि हमारे पास तीन pipe है M, N और P पहला pipe उस tank को भरने में 4 घंटे लेता है दूसरा pipe उस tank को भरने में 5 घंटे लेता है और तीसरा pipe उसी tank को भरने में 10 घंटे का समय लेता है तो हमारा जो पहला काम है वो है total capacity of the tank निकाल लेना वो कैसे निकालते हैं इनका LCM लेकर अगर मैं इनका LCM निकालू तो यह हो जाए का 20 और इसका मतलब यह है कि यह इसका जो पर hour work होगा वो होगा 5 इसका जो पर hour work होगा 4 और इसका जो पर hour work होगा 2 अब यह क्या बोल रहा है कि यह जो tank है वो कितनी देर में भरेगा देखिए यह एक घंटे में 5 लिटर पानी भर रहा यह एक घंटे में 4 लिटर पानी भर रहा और यह एक घंटे में 2 लिटर पानी भर रहा और अगर यह तीनों की तीनों का मतलब यह है two two by nine are simple मतलब है कि उस तीन उन तीनों pipe अगर वो एक साथ चालू हो तो यह 20 लिटर के time को भरने में वो दो घंटे two by nine और minutes में आगे seconds में हम calculate कर सकते हैं तो basically जो हमारा answer है वो है two two by nine are का मैं ऐसा करता हूँ यह question आपको समझ में आया होगा देखिए इसका जो lcm होगा वो होगा twenty four five जा five four जा ten two जा पांच चार नो माफ कीजेगा यह 11 होने वाला है तो फिर तो यह पूरा का पूरा calculation बदल जाएगा अच्छा होगा हमने इक बार cross check कर लिया यह जो होगा यह 11 होगा माफ कीजेगा इसमें गलती होगा calculation में तो यह क्या होगा यह होगा twenty by eleven और अगर मैं twenty by eleven करूँ तो eleven one जा eleven और remainder आएगा nine इसका मतलब जो आपका जवाब होगा वो होगा one nine by eleven one nine by eleven आट और अब यह बिल्कुर सही answer है हमने जोडने में गलती के कभी कभार जोडने में भी गलती हो जाती है चलिए कोई बात नहीं सिंपल सी बात जोड के ग्यारा आया एक गंटे में ग्यारा लिटर पानी भर रहे है वीच लिटर पानी भरना है twenty by eleven हमने डिवाइड किया जो भी हमारा answer है वह हमको जवाब देन अब पाइप A can fill a tank in 20 hour while pipe B alone can fill it in 10 hour pipe C can देखे यहाँ पे pipe A जो है वो fill करने का काम कर रहा है पाइप B भी fill करने का काम कर रहा है लेकिन pipe C जो है वो empty करने का काम कर रहा है मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि जब भरने का काम हो तो सारी चीज़े प्लस मिली जाती है पर ज उसी काम को आपको माइनस में लेना होता है सवाल बिलकुल सेम है बनाने का बस आपको खाली करने वाली जीच को माइनस में लेना है अब the full tank in 30 hour if all the pipes are open together how much time will be needed to make the tank full मतलब अगर तीनों pipe एक साथ चालू हो तो आपको बताना है कि वो tank कितनी दिर में fill होगा चलिए अगर मा बात करता हूँ तीन pipe की pipe है A, B और C अब यह जो pipe A है वो किसी tank को भरने में 20 गंटे लेता है यह देखे 20 गंटे का समय पाइप B को लगते हैं 10 गंटे pipe B को लग रहे है 10 आर और pipe C के एन MT 18 30 आर इसका मतलब यह है कि pipe C को जो खाली करने में लगते है 30 आर यह तो होगे अब क के यह ठोड़ में गयता है ऐ। को खाली कर रहा है तो मैं बीच में- माइनस का साइन ले रहा हूँ आप धियान रखे मैंने लिए मैंनस का साइन क्यों लिए है क्योंकि माइनस खाली करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है अब अगर इनकाgruppe LCN का भाए जैसा पहले हमने बा अगर एक साथ तीनो पाइप चालू कर दिया जाए, मतलब भरने वाले पाइप भी और खाली करने वाले पाइप भी चालू कर दिया जाए, तो यह क्या होगा देखिए, इस बार कल्कुलेशन करने में थोड़ा हमको सेफ रहना पड़ेगा, छे तिन नो और नो में से दो खाली कर देगा, पाइप A और B ने मिलके 9 लिटर पानी भरे, पाइप C ने 2 लिटर पानी खाली कर दिया, तो इसका मतलब और बचा कितना हमारे पास, एक गंटे में हमारे पास बचा 7 लिटर पानी, और हमको भरना कितना है, 60 लिटर पानी, how much time will be needed to make the tank full, मतलब अगर 60 लि जबाब होगा, वो होगा 8, 4 by 7 R, देखिए, इसका सवाल बड़े ही आसान होते हैं, solve करने के लिए, कुछ भी नहीं करना होता, आपको जो total time हो, उसका LCM निकाल ले, तो वो आपको total capacity देता है, फिर आपने पर आर वर्क निकाल लिया, पर आर वर्क में plus और minus, जिस भी तरी तरीके से हो, उसी तरीके से operate करें, सारे देखिए, जैसे इस question में था, 6 plus 3, 6 plus 3, यह हो गया, 9 में से 2 चला गया, बचे 7, इसका मतलब इनका एक गंटे का काम है, 7 लिटर पानी बरने का, हमको बरना है, 60 लिटर पानी, अगर वो एक गंटे में 7 लिटर बरते हैं, तो 60 divided by 7, 7 इस question में यह बहुत अच्छा question है, इस question को बनाने का एक तो conventional तरीका है, जो बहुत लंबा तरीका है, जिसमें आपको quadratic equation बनेगा, quadratic equation को solve करना पड़ेगा, और फिर आपको उसके जवाब मिलेंगे, अगर आप एक ऐसे इनसान है, जिनको conventional method सीखना जरूरी होता है, मतलब मन न अगर यह दोनों एक साथ खुले हों, तो वो उस टैंक को टी टाइम में भर पाते हैं, इस a separately takes 4 minute more than t, मतलब अगर pipe a अकेला भरना चाहे, तो वो t से 4 minute ज़्यादा लेता है, इसको t minute मान लेते हैं, तो इसका मतलब यह है कि जो t, a अकेला है, उसको t plus 4 minute लगते हैं, अब बात करते हैं b की, और now if to fill the tank and b और b takes 64 minutes more time than t, और b जो है उसको इससे 64 minute ज़्यादा का समय लगता है, इसका मतलब यह है कि अगर दोनों को मिलके time t लग रहे हैं, अगर दोनों को मिलके time t लग रहे हैं, तो a को लग रहा है t plus 4, क्योंकि वो t से 4 minute ज़्यादा लग रहा है, और b जो है वो t से 64 minute ज़्यादा ले रहा है, तो इसका मतलब b जो होगा, वो होगा 10 plus 64, अब find the value of t, आपको इस t की value निकालने हैं, पहले मैं आपको shortcut method बता दू, फिर हम आते हैं, अपने long cut method की हो, long method की हो, देखिए, जब भी ऐसा सवाल हो कि दोनों मिलके, तीनों मिलके कोई काम कर रहे हैं, तो जो भी time t दिया हुआ है, आपको यही निकालने के लिए पूछे का वो, और आपको दो अलग अलग time देगा, जैसे यहाँ पे दिया है 4 minute औ जो मैं आपको बता रहा हूँ, और यह क्या हो गया, देखिए, root over 4, तो मैं इसको root over 4 अलग-अलग ही लिख देता हूँ, यह जो root over 4 है, इसका value आएगा 2, और into, यह जो 64 है, यह आपको पता है कि 2 का square 4 होता है, तो 4 जब root के बाहर आएगा, तो इसके value 2 होगी, और 8 का square 64 होत इसके आपको ध्यान रखना है, कि अगर दोनों को मिल के time t लग रहे हैं, और फिर उसके बाद 2 अलग-अलग pipe है, एक pipe का time दिया हुआ, इसको 4 मिनिट जादा, उसको 64 मिनिट जादा, तो आपको यहाँ पर कुछ भी दे सकता है, 4 की जगा पे 9 दे सकता है, 64 की जगा पे तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, इसमें देखिए, a और b दोनों को मिल के कितना time लग रहा है, t time लग रहा है, तो चलिए इसको जोड लेते हैं, अगर आपने conventional method सीखा है, तो अगर इसको t plus 4 मिनिट लग रहा है, तो इसका मतलब इसको एक मिनिट का काम होगा, इसका तरीके से अगर a plus b के एक मिनिट का काम निकाला चाहे, तो वो हो जाएगा one upon t, ये जो हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon t, मैंने क्या किया, मैंने a के एक मिनिट का काम निकाल लिया, मैंने b के एक मिनिट का काम निकाल लिया, और मैंने कुल समय को भी एक मिनिट के term में calculate किया अब ये दोनो A plus B मिलके T के बराबर होने चाहिए, तो इसका मतलब ये है कि 1 upon T plus 4 plus 1 upon T plus 64, अब देखें इन दोनों के जो ये A है, ये मेरा A है और ये मेरा B है, और A plus B को मिलके कितना time लग रहा है, वो लग रहा है time T, अब क्योंकि ये जो पहला value था ये 1 minute में था, ये 1 minute में तो इसको भी 1 minute में होना पड़ेगा, तो इसलिए मैंने इसको भी 1 upon T रिख लिया, अब चलिए इनको solve करते हैं, अब इनको solve करना बड़ा असान है, इनको LCM लेना है, तो ये क्या हो जाएगा, इनका LCM हो जाएगा T plus 4 और ये हो जाएगा T plus 64, अब अगर मैं cross multiply करूं, ये ह हो गया T plus 64 plus T plus 4, मैं आसा करता हूँ, आपको ये LCM लेना आता होगा, अब अगर इनको solve किया जाए, तो ये क्या हो जाएगा, देखे, T plus T, 2T और 2T plus 68, ये हो जाएगा, 2T plus 68 upon, इनको multiply कर देते, तो ये हो जाएगा, T square plus 64T plus 4T plus 4 into 64, ये हो जाएगा, 256, equals to ये हो जाएगा, 1 upon T, इसका मतलब, अगर मैं cross multiply करूं, तो ये हो जाएगा, 2T square plus 68T equals to T square plus, ये दोनों को अगर जोड दिया जाए, तो ये हो जाएगा, 68T plus 256, देखे, मैं direct-direct calculation कर रहा हूँ, आपको क्या करना है, इस T square को, जैसे ये हो जाएगा, 2T square minus T square, बाकी चीजों को मैं right-hand side ले जा रहा हूँ, 68T minus 68T plus 256, ये दोनों कट जाएगे, इसका मतलब ये है कि T square equals to 256, और T जो होगा, वो होगा, 256 का under root, under root 256, और ये आप जवाब दे सकते हैं, 256 किसका है, 16 का, तो देखे, हमने पहले भी answer बैसे निकाल रखा है, तो हमारा जो answer होगा, वो होगा, T equals to 16 जो हमने पहले भी निकाल रखा है, यहाँ पे अगर आप ध्यान दे, हमने T equals to 16 निकाल रखा है, और हमने long method से solve किया, तो भी हमारा T equals to 16 है, पर मैं अगर आपको समझदारी से काम करना हो, पेपर में अपना समय बचाना हो, तो आप इस तरीके के सवालों के लिए, इस shortcut method को नहीं होता, पर कभी-कभी वो बहुत काम का होता है, तो यहाँ पे वो shortcut method काम की चीज है, चलिए, अब हमारा जो अगला सवाल है, वो यह है, कि a full tank gets emptied in 6 minutes, चलिए, यह अगेन एक अच्छा सवाल है, एक जो full tank है, वो 6 minutes में खाली होता है, मतलब पूरा का पूरा tank खाली होन on opening a tap which can fill the tank at the rate of 8 liter per minute, यह अच्छा question है, यहाँ से leak हो रहा है, यहाँ से leak हो रहा है, यहाँ से पानी leak हो रहा है, मैंने क्या किया, उपर से एक pipe चालू किया, और यह जो pipe है, वो 1 minute में, 8 liter पानी भरता है, 8 liter पानी भरता है एक minute में, यह वही है, 8 liter पानी एक minute में भर रहा है, the tank get emptied in 10 minutes, इसके कारण से जो tank है, वो 10 minute में empty हो रहा है, अब समझते हैं सवाल को फिर से, देखिए, एक tank जिसको खाली होने में 6 minute का समय लगता है, द्यान रहे, एक tank जिसको खाली होने में 6 minute का समय लगता है, अब अगर मैंने उसमें एक ऐसा pipe fit कर दिया, जो कि उस tank में 8 liter पानी हर minute भर सकता है, और इसके कारण अब जो tank है, वो 10 minute में खाली हो रहा है, तो आपको बताना है कि tank की capacity कितनी है, देखिए, 6 minute में वो tank खाली हो रहा था, अब वो जो tank है, वो 10 minute में तो वो tank है, वो कितनी दिर में खाली हो रहा है, 10 minute में खाली हो रहा है, ठीक है, बहुत अची बात, आपको capacity नहीं, इस चीज समझिया, अगर वो 8 liter पानी हर minute में भरता है, 8 liter पानी हर minute में भरता है, तो 10 minute, क्योंकि वो 10 minute में खाली हो रहा, ध्यान दीजे, वो 10 minute में खाली हो तो जब तक वो खाली हो रहा होगा, एक तरफ से पानी भी तो निकल रहा होगा, दूसरी चीज, ये कितना लीटर पानी दे पा रहा है, ये 8 लीटर पानी हर मिनट में दे पा रहा है, तो वो 10 मिनट में इसको 8 लीटर के हिसाब से दे रहा होगा, अगर ये हर मिनट 8 लीटर प खाली हो रहा है क्योंकि 8 लीटर पानी उसमें अंदर भी डाला जा रहा है हर मिनट मैं फिर से इस कुछिन को समझाने चाहता हूं देखिए एक टैंक जनरली 6 मिनट में खाली होता है लेकिन अब उस टैंक को खाली होने में 10 मिनट का समय लग रहा है ऐसा क्यों हो रहा है क्यों जो भरने वाला pipe है वो 10 मिनिट तक 8 लिटर के हिसाब से पानी भर भी तो रहा होगा, हर मिनिट 8 लिटर पानी दे रहा होगा, तो इसका मतलब यह है कि 10 मिनिट में उसने 80 लिटर पानी भर भी दिया होगा, ये बात तो पहली बात हो गई, कि 80 लिटर पानी भर दिया होगा, अ लेकिन अब क्योंकि वो 10 मिनिट में खाली हो रहा है, क्यों हो रहा है ऐसा, क्योंकि हर मिनिट उसको 8 लिटर पानी दिया जा रहा है, तो यह जो 80 लिटर खाली होने का समय है, यही तो यह टाइम डिफरेंच है, 4 मिनिट, 80 लिटर पानी आने के कारणी तो वो 10 मिनिट हुआ न, जो पहले 6 मिनिट था, अब वो 10 मिनिट को क्यों गया, क्योंकि 80 लिटर पानी एक्स्ट्रा हो गया, इसका मतलब यह है, कि अब वो 80 लिटर पानी खाली करने में, इस 80 लिटर एक्स्ट्रा पानी खाली करने में, वो एक् लीटर को खाली करने में लगे नहीं तो जनरली तो उसको 6 मिनट का समय लगता था अब यहां पे एक्स्ट्रा 4 मिनट क्यों लग रहे हैं यह 80 लीटर एक्स्ट्रा पानी को खाली करने में इसका मतलब वो एक मिनट में कितना पानी खाली कर पाता है 20 लीटर अब पहले वो कितन मिनट में 120 लिटर पानी खाली करता होगा जो इसके पहले की समय थी इसका मतलब यही हमारे टैंक की capacity है धान रहे फिर से इस बात को समझते हैं कि 10 मिनट पहले जिस टैंक को खाली करने में 6 लग रहे थे, अब उसी tank को खाली करने में 10 मिनट लग रहे, ऐसा क्यूं हो रहा? क्योंकि अब उस tank के साथ, एक ऐसी pipe को जोड दिया गया है, जो उस tank में हर minute 8 लिटर पानी देता है, टोटल 10 मिनिट खाली करने में लग रहा है इसका मतलब वो जो पाइप है जो 8 लिटर पानी देता है वो 10 मिनिट तक उसको पानी देता रहा होगा तो 10 मिनिट में उसने 80 लिटर पानी खाली कर दिया होगा जो पहले 6 मिनिट में खाली हो रहा था अब वही pipe 10 minute में खाली हो रहा तो यह 4 minute का gap आया यह 4 minute का gap क्यों आया क्योंकि 80 liter पानी अब extra आ गया पहले तो नहीं आता था इसका मतलब 80 liter पानी खाली करने में 4 minute extra लग रहे तो हर minute वह 20 liter पानी खाली कर रहा होगा इसके हिसाब से पहले जब उसके साथ कोई पाइप नहीं जुड़ा था 8 लिटर पार मिनिट वाला तो उसको 6 मिनिट लग रहे तो और हर मिनिट में अगर वो 20 लिटर पानी खाली करता है तो 6 मिनिट में 6 into 20 equals to 120 लिटर उस टैंक की capacity रही होगी मैं आसा करता हूँ यह सवाल आपको समझ में आया होगा चलिए अब आखरी तीन सवाल है इनको भी deal कर लेते हैं देखे अब यहाँ पे efficiency वाले सवाल है जैसा हमने time and work में पहले भी देख रहा है efficiency का जो ratio है वो है 3 to 1 का यह किसका है 3 to 1 का मतलब अगर मैं efficiency किसकी बात करूँ A to B की यह efficiency के ratio 3 to 1 हुई क्यों कि हमको यहाँ पर यह बात बोलता है कि tap A can fill a tank 3 times faster than tap B मतलब A to B की जो ratio है वो है 3 to 1 पर हमको सवाल time and work में efficiency से नहीं बनाना होता है क्योंकि यह जो pipe and system है वो time and work का ही extension है तो यहाँ पर efficiency से तो सवाल नहीं बनेगा हमारा सवाल बनेगा time से तो efficiency और time ध्यान रखें efficiency और time एक दूसरे से inversely related होते हैं मतलब आपस में एक दूसरे से inversely जुड़े होते हैं इसका मतलब यह है कि अगर मैं time का ratio का बात करूँ तो time जो होगा A is to B का वो होगा 1 is to 3 का simple सी बात है अगर A तीन गुना ज्यादा तेज है B से तो काम करने में तीन गुना कम समय भी तो लेगा और अगर B, B के efficiency 1 है तो यह मतलब तीन गुना ज्यादा समय लेगा efficiency ज्यादा तो वो कम समय लेने वाला है, efficiency कम तो ज्यादा समय लेने वाला है यह बात तो समझ में आ गई, अब आते हैं फिर से हमारे सवाल पर हमको time मिल गया जिससे हमको काम होता है if tap A can fill a tank 3 times faster than tap B and takes 28 minute less than tap B to fill the tank क्योंकि tap A tap B से 3 गुना ज्यादा तेज है और इस कारण से tap A को tap B के comparison में 28 minute कम समय लगता है मतलब जो भी समय tap B को लग रहा है उससे 28 minute कम लग रहा किसको tap A को क्यों क्योंकि tap A tap B से 3 गुना ज्यादा तेज है तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पे अगर किसी काम को करने में टैप B को तीन गंटे का समय लगता है तो उसी काम को करने में टैप B को एक गंटे का समय लगता है अब यह जो अठाइस मिनट है यह इनके टाइम के बीच का डिफरेंस है ध्यान रखे तो यह 1 को मैं x मान सकता हूँ और इस 3 को मैं मान सकता हूँ 3x अब यह जो 28 minute है वो इनी के बीच का time difference है इनी के बीच के जो समय का अंतराल है वो 28 minute है तो यह भी तो समय है 3x और x भी तो समय है और इनी के बीच के जो समय का अंतर है वो 28 minute है इसका मतलब अगर मैं 3x minus x करूँ तो वो किसके बराबर होगा 28 के बराबर होगा या फिर ये 2x किसके बराबर होगा 28 के बराबर और अगर x की बात की जाए तो वो होगा चाओदा इसका मतलब क्या है then find the time taken to fill the tank if both the pipes if both the taps are open assignment अगर ये दोनों के दोनों एक साथ चालू कर दिये जाएं तो बताइए कि इनको कितना समय लगेगा देखिए x हमको मिल गया 14 और ये 3x है इसका मतलब ये है कि 3 into 14 ये हो जाएगा 3 into 14 इसका मतलब हो जाएगा 42 अब वापस से पुराने सवाल पर आ जाते हैं ए को कितना दिर लग रहा है अगर दोनों के दोनों एक साथ चलेंगे तो एक घंटे में चार लिटर पानी बरेंगे तो 42 लिटर पानी बरने में इंको कितना समय लगेगा 42 अपान 4 4 10 जा 40 मतलब 10 2 अपान 4 या फिर मैं बोल सकता हूँ 10 1 अपान 2 मतलब साड़े 10 घंटे का समय लगने वाला है देखिए 42 divided by 4 4 10 जा 40 यहाँ पे बचेगा 2 इसका मतलब 10 2 अपान 4 हमने सहीं लिखा था और हमसे सवाल भी यही पूछा था इफ बोथ टाप्स ऑन ओपन साइमल्टेनिसली दें फाइंड टाइम टेकें टू फिल दाइम आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि अगर आपको एफिसेंसी गिवेन हो चाहे वो किसी भी तरिकी का सवाल हो तो पहले आपको एफिसें का तो मैंने टाइम का डिफरेंस ही निकाला क्योंकि X और 3X भी टाइम थे तो 3X minus X equals 2 हो गया 28 यहां से मिला आपको X और फिर तो हमको यह पुराने सवाल हो गया कि A को मतलब 14 गंटे लग रहे है और 14 मिनट लग रहे है और B को 42 मिनट लग रहे है 42 हो गई total capacity of the tank यह हो गया एक गंटे का काम और यह हो गया उनके एक गंटे का काम तोनों मिलके काम करें तो चार लिटर एक गंटे में बढ़ने का काम करेंगा चलिए यह वैसा ही सवाल थोड़ा अससे अलाग है बस यहां पर slow के बात pipe A is three times slower than B फिर से मैं बात करता हूँ यहां पर मैं efficiency की बात कर रह पाइप A is three times slower इसका मतलब यह हो जाएगा 1 is to 3 अब यहां पर pipe अगर A तीन गुना slow है तो इसका मतलब B जो है वो तीन गुना fast होगा तो अगर इसी से मैं time का ratio निकालना चाहूँ आपको अभी हमने discuss किया कि जो efficiency और time होते हैं वो आपस में inversely related होते हैं तो time का जो ratio होगा व and take 16 minute more than the pipe B क्योंकि pipe A pipe B से three times slower है इसके कारण उसको 16 minute जाता समय लग रहा है इसका मतलब यह है कि अगर मैं यहां से 3x minus x करो again वही इस 3 को मैंने मान लिया x इसको मैंने मान लिया x क्योंकि time का difference 16 minute का है तो यहां भी मैं 3x minus x equals to 16 करता हूँ यह हो जाएगा 2x equals to 16 या फिर मैं क equals to 8 और आपसे पूछा क्या how much time will pipe B take to fill the tank आपसे तो सिर्फ यहां पर pipe B पूछा है और ध्यान रखे pipe B का जो time था वो x ही था और जो हमने सीधा सीधा निकाल लिया है इसका मतलब यह है कि pipe B को उस tank को भरने में 8 घंटे का समय लगेगा चलिए अब बढ़ते हमारे अगले can fill a tank in 12 and 16 minutes respectively if both the pipes are opened simultaneously how much time after how much time should B be closed so that the tank is full in 9 minutes सवाल क्या है कि अगर हमारे पास दो pipe है एक है pipe A एक है pipe B pipe A उस tank को भरने में 12 minute का समय लेता है pipe B उसी tank को भरने में 16 minute का समय लगता है यह बात तो हो गई अब अगर दोनों pipe को एक साथ चालू किया जाए तो बताए कितने समय के बाद pipe B को बंद कर दिया जाए ताकि पूरा का पूरा टैंक 9 minute में ही भर जाए फिर से इस बात को समझे कितने मिनट के बाद pipe B को बंद कर दिया जाए मतलब pipe B पूरे अंतराल तक नहीं चलेगा pipe A त पूरे अंतराल तक चलेगा pipe B को कितने मिनट के बाद बंद कर दिया जाए ताकि जो पूरा का पूरा टाइंक है वो 9 गंट 9 minute में भर जाए पहले तो इनका LCM क्या होगा इसका LCM हो जाएगा 12 12 12 24 12 36 12 48 48 48 ठीक है 16 16 16 32 16 16 32 48 48 इसका मतलब इसका LCM हो जाएगा वह जाए गड़ इसका मतलब यह है कि यह है 4 यह है वह ऑर यह है ज्याल इसका मतलब यह क्या है memang कि Chaid रसको सब्arma को बंद करना है हम को सवाल पूच रहा है सूठ BP ? बडु को बंद करना है लेकिन अगर में B को बंद खरणा हैं तो भी तो टैंक 9 मिनट में भर रहा है, इसका मतलब यह है, ध्यान रहे, यह पुइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, यह जो पाइप A है, यह पूरा का पूरा 9 मिनट तक चला है, और पाइप B किसी टाइम के बाद जाके बंद हो गया है, तो यह काम करते हैं ना, देख लेते देखे, 9 मिनट तक पाइप A ने पूरा काम किया, और पाइप A एक मिनट में 4 लिटर पानी भर देता है, इसका मतलब 9-4 जा, 36 लिटर, तो यह बात तो समझ में आ गए, कि पाइप A अकेले ने पूरे 9 मिनट में 36 लिटर पानी भरा होगा, कितने में से, 48 में से, मतलब 48 लि अगर पाइप B की, तो पाइप B कितना भरता है, पाइप B इसका मतलब 12 लिटर पानी पाइप B ने भरा होगा, और पाइप B एक घंटे में तो 3 लिटर पानी भरता है, इसका मतलब यह है कि 12 लिटर पाइप बरने में इसको कितना समय लगा होगा, चार मिनट लगा होगा, और इसमें हमारा जो जवाब हो जाएगा वो ये हो जाएगा कि 4 मिनिट के बाद Pipe B को बंद कर दो ताकि पूरा का पूरा पूरा टांक है वो 9 मिनिट में भर जड़ अब देखिए हमारे पास सारे सवाल खतम हो गया हमारे पास जितने भी सवाल थे जितने भी अलग-अलग त प्रयास है आप तक एक quality content पहुंचाना और जिसमें सिर्फ आप रटने पर focus ना करें आप जिसमें समझने पर focus करें अगर आपको किसी भी exam के लिए किसी भी तरीकी की online classes के जरूरत है प्लीज मुझको बताएं और बिल्कुल free of cost मतलब I am not going to charge any penny from you guys you just have to tell me कि आपको पढ़ना क क्या है अगर आप मुझको यह बता दे आपको कौन सा topic पढ़ना comment box का इस्तमाल करें आप मुझको यह बताएं आप किस paper के तयारी कर रहे हैं आपको कौन सा topic के जरूरत है और आप इस बात का यकीन मानिए कि आपको मैं वो topic पूरा का पूरा यहां पे personalized class जैसा लूंगा तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले किसी topic की और आज की class को यहीं समाप्त करते हैं धन्यवाद